Hip replacement surgery के लिए कौन सी अप्रोच अच्छी होती है, Posterior या Anterior? तो दोनों अप्रोचेज अच्छी हैं, प्रोवाइडेड कि वो मॉडर्न टेक्निक से किया गया हो, चाहे Posterior हो चाहे Anterior हो, आपके मिनिमम मसल्स को कट करके किया गया हो, आपकी प्रॉब्लम को एड्रेस किसी भी अप्रोच से किया जाए, अगर अच्छा इम्प्लांट को अच्छी पोजीशन में बिठाया गया तो बहुत बढ़िया रिजल्ट आता है दोनों अप्रोचेस से। जैसा कि आपको मैंने बताया कि मैं Posterior अप्रोच यूज़ करता हूं, पर मैं अपने किसी पेशेंट को कोई लाइफस्टाइल रेस्ट्रिक्शन नहीं देता। आई मीन मेजॉरिटी पेशेंट्स को, मोर देन 90%। मैं क्यों 100% नहीं बोलता? क्योंकि हर पेशेंट अलग होता है और कुछ पेशेंट्स की बॉडी में ऐसी प्रॉब्लम होती है कि हमें उन्हें कुछ रेस्ट्रिक्शंस देनी पड़ती हैं। But majority of you will not have any lifestyle restriction after a hip replacement surgery.